एक जनवरी को राशि के अनुसार पहने इस रंग के कपड़े, माता लक्ष्मी होगी मेहरबान। नए साल 2023 को आने में कुछ ही घंटे बचे हैं। इसके आने की खुशी में कई लोग शॉपिंग करने जा रहे हैं तो कई लोग ट्रिप्स का प्लान कर रहे हैं, कई घूमने जाने का प्लान कर रहे हैं। कुछ लोग पहले दिन अपने कुल देवी देवता के मंदिर जाने की योजना बना रहे हैं तो कुछ लोग दान पुण्य करने के इच्छुक हैं। इसी के चलते हमने सोचा क्यों ना आप सभी को बताया जाए कि कौन सी राशि वाले को कौन से रंग का कपड़ा पहनने से होगी महालक्ष्मी कृपा। जिन्हें यदि आप अपनी राशि के अनुसार साल के पहले दिन एक जनवरी को पहनेंगे तो पूरे साल आप पर माता लक्ष्मी की विशेष कृपा बनी रहेगी और आपके ऊपर आर्थिक बोझ कम होने के योग बनेंगे। तो आइए बिना देरी किए जानते हैं नववर्ष के दिन किस राशि वाले को किस रंग के कपड़े पहनने का सुझाव दिया जाता है। सबसे पहले बात कर लेते हैं मेष। मेष राशि। मेष राशि के जातक यदि एक जनवरी को लाल रंग के वस्त्र धारण करते हैं तो इससे माता लक्ष्मी प्रसन्न होगी। मगर याद रहे, इस दिन काले रंग का कोई भी कपड़ा आपको नहीं पहनना है, अन्यथा आपको इसके नकारात्मक परिणाम भुगतने पड़ सकते हैं। वृषभ राशि। वास्तुशास्त्र के अनुसार वृषभ राशि के जातकों को एक जनवरी के दिन सफ़ेद, गुलाबी या क्रीम रंग के कपड़े पहनने का सुझाव दिया जाता है। भूल कर भी इस दिन आप लाल कपड़े ना पहने। मिथुन राशि, आप इस दिन हरे रंग के कपड़े पहने तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। इससे आपकी रचनात्मक वृद्धि होगी और साथ ही किस्मत भी चमकेगी। कर्क राशि, नए साल के पहले दिन कर्क राशि के जातकों को पीले और हरे रंग के कपड़े पहनने का सुझाव दिया जाता है। इससे आपका सोया हुआ भाग्य जागेगा, अटके या रुके हुए काम पूरे होंगे और आपको सफलता भी मिल सकती है। आपको सलाह दी जाती है कि इस दिन काले रंग के कपड़े आप बिल्कुल भी ना पहने, क्योंकि हिंदू धर्म के में इस रंग को अशुभ माना गया है। सिंह राशि, नए साल पर पहनने के लिए सिंह राशि के जातकों के पास कई रंगों का ऑप्शन है। आप इस दिन लाल रंग, केसरिया रंग, पीले, सुनहरे और सफ़ेद रंग के कपड़े पहन सकते हैं। माता लक्ष्मी का दिव्य आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं। कन्या राशि। कन्या राशि वास्तुशास्त्र के मुताबिक कन्या राशि के जातकों को नए साल के पहले दिन हल्के नीले, हल्के गुलाबी या हरे रंग के वस्त्र धारण करने चाहिए और सलाह दी जाती है कि किसी भी रूप में एक जनवरी को लाल रंग के वस्त्र धारण करने से बचा जाए। तुला राशि तुला राशि के जातक यदि एक जनवरी को नीले रंग के कपड़े पहनते हैं तो उन्हें पुण्य फलों की प्राप्ति होगी, साथ ही सफलता के द्वार खुलेंगे। आपको सलाह दी जाती है कि इस दिन काले, सफ़ेद या गुलाबी रंग के कपड़े पहनने से बचा जाए। वृश्चिक राशि वृश्चिक राशि के जातकों को सुझाव दिया जाता है कि आप नए साल के पहले दिन लाल या महरून रंग के कपड़े पहने। आपके लिए ये दोनों ही रंग शुभता लाएंगे और आपकी बंद किस्मत के दरवाजे खोलेंगे। मगर याद रहे, इस दिन हरे रंग के कपड़े ना पहने। धनु राशि धनु राशि के जातकों के लिए साल के पहले दिन पीले या नारंगी रंग के कपड़े पहनना शुभ रहेगा। इससे साल भर आपके जीवन में खुशियों का आगमन होता रहेगा। मकर राशि मकर राशि के जातक यदि नए साल के पहले दिन नीले रंग के कपड़े पहनेंगे तो उनकी सफलता के रास्ते में आने वाली सारी बाधाएं दूर होंगी। ऐसे में आप इस रंग के कपड़े जरूर पहने, मगर याद रहे कि काले रंग के कपड़े पहनने से बचा जाए। कुंभ राशि कुंभ राशि के जातकों को नए साल के पहले दिन नीले या बैंगनी रंग के कपड़े पहनने से पहनने की सलाह दी जाती है, क्योंकि आपके लिए ये दोनों रंग शुभ हो साबित होंगे। इससे आपके घर परिवार में सुख समृद्धि बनी रहेगी और काले रंग के कपड़े पहनने से आपको भी बचना चाहिए। मीन राशि मीन राशि के जातक आप साल के पहले दिन पीले रंग के कपड़े जरूर पहनें, इससे आपको उत्तम फलों की प्राप्ति होगी। इसी आशा के साथ आपको यदि यह वीडियो पसंद आई हो तो आप ज्योतिष निवारण चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें।